नमस्कार साथियों, Knowledge study lalit की वीडियोज में आपका स्वागत है। साथियों, यहाँ पर हम रोज बातचीत के दौरान प्रयोग होने वाले सेंटेंसेस के बारे में बात करेंगे। गाइज, इन सेंटेंसेस को आप रोज बातचीत में प्रयोग करके अपनी इंग्लिश को आसानी से इम्प्रूव कर सकते हैं। चलिए गाइज, बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइज, वीडियो को देखने से पहले चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए रोजाना ऐसे वीडियो को देखने के लिए। गाइज, आपका सेंटेंस नंबर एक है, कितने कार्ड प्रिंट करवाए हैं? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, How many cards are ordered for printing. इसके अलावा गाइज, इस वाक्य को आप how many cards are getting printed इस तरह से भी बोल सकते हैं। सेंटेंस नंबर दो है, शादी का वेन्यू कहाँ डिसाइड हुआ है? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, What's the venue decided for wedding. Guys, venue का मीन्स स्थान होता है। आपका सेंटेंस नंबर तीन है, कितने सूट लेने हैं आगे शादी में देने के लिए? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, How many suits are to be purchased for giving away in marriage. आपका सेंटेंस नंबर चार है, कितने सूट खरीद लिए? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, How many suits did you buy. आपका सेंटेंस नंबर पांच है, लड़के वालों को क्या क्या देना है? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, What all is to be given to the groom's family. Guys, groom का मीन्स होता है दूल्हा। आपको कमेंट में बताना है कि दुल्हन को इंग्लिश में क्या कहते हैं। आपका सेंटेंस नंबर छह है, आपको पता है मम्मा ने आपके लिए स्विफ्ट कार बुक की है, शादी में गिफ्ट देंगे आपको। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, You know what, mom has booked a Swift car to gift you in the wedding. आपका सेंटेंस नंबर सात है, गेस्ट कहाँ रुकेंगे जो शादी से कुछ दिन पहले आएंगे? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, Where will the guests stay who come earlier than the wedding. इसके अलावा गाइज, इस वाक्य को आप Where are the guests supposed to stay who come earlier than the wedding इस तरह से भी बोल सकते हैं। गाइज, अर्लियर का मीन्स होता है पहले। आपका सेंटेंस नंबर आठ है, हमें कुछ एडिशनल कंबल वगैरह मंगवाने पड़ेंगे गेस्ट्स के लिए। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, We will have to order a few additional blankets for the guests. आपका सेंटेंस नंबर नौ है, रिलेटिव्स को कितने किलो मिठाई देनी है या दोगे? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, How many kilos of sweets is to be given to relatives. इसके अलावा गाइज, इस वाक्य को आप how many kilos of sweets is for relatives इस तरह से भी बोल सकते हैं।
आपका सेंटेंस नंबर दस है। कितने तरह की मिठाई बनवाई है? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। How many types of sweets are to be prepared? आपका सेंटेंस नंबर ग्यारह है। मैंने अपनी शादी के लिए ये वाला पार्लर बुक किया। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। I have booked this parlour for my wedding. आपका सेंटेंस नंबर बारह है। पार्लर वाली कितने रुपए लेगी? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। How much will the parlour lady charge? आपका सेंटेंस नंबर तेरह है। वह तीन हजार बोल रही थी। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। She was saying three thousand rupees. आपका सेंटेंस नंबर चौदह है। मेरी शादी है, तुझे आना ही पड़ेगा। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। It's my marriage, you will have to come. Guys, जहां पर किसी बात को जोर देकर कहा जाता है या फोर्स किया जाता है, वहां पर हैव टू का प्रयोग किया जाता है। गाइज, हर वीडियो में हम कुछ न कुछ नया जरूर सीखेंगे। आपका सेंटेंस नंबर पंद्रह है। मैं बहुत नर्वस हूं अपनी शादी को लेकर। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। I am feeling so nervous about getting married. इसके अलावा गाइज, इस वाक्य को आप I am so nervous about getting married इस तरह से भी बोल सकते हैं। आपका सेंटेंस नंबर सोलह है। मैं बहुत एक्साइटेड हूं अपनी शादी को लेकर। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। I am so excited about getting married. इसके अलावा गाइज, इस वाक्य को आप I am feeling so excited about getting married इस तरह से भी बोल सकते हैं। आपका सेंटेंस नंबर सत्रह है। जैसे जैसे डेट पास आ रही है, बहुत नर्वसनेस फील हो रही है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। I am getting so nervous as the date is approaching near. आपका सेंटेंस नंबर अठारह है। शादी के बाद कहाँ घुमाने लेके चलोगे? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। Where will you take me after marriage? इसके अलावा गाइज, इस वाक्य को आप where will you take me on honeymoon after marriage इस तरह से भी बोल सकते हैं। आपका सेंटेंस नंबर उन्नीस है। मैं बहुत खुश हूं कि आप मेरी लाइफ में आए। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। I am really happy to have you in my life. Guys, to have you in my life का यहां पर मीन्स है आप मेरी लाइफ में आए। आपका सेंटेंस नंबर बीस है। मुझे हमेशा से ही आप जैसा हस्बैंड चाहिए था। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे। I always wished to have a husband like you. आपका सेंटेंस नंबर इक्कीस है।
मैं शादी से पहले एक बार आपसे मिलना चाहती हूँ, थोड़ा टाइम स्पेंड करना चाहती हूँ। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे I want to meet you once before marriage and spend some time with you. आपका सेंटेंस नंबर 22 है। मुझे किसी ठंडी जगह पर जाना है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे I want to go somewhere in a cold place. आपका सेंटेंस नंबर 23 है। तुझे पता है मेरा रिश्ता पक्का हो गया। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे You know what, my marriage got fixed. आपका सेंटेंस नंबर 24 है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे I am getting engaged next month. Guys, यह वीडियो का लास्ट सेंटेंस है। आपका सेंटेंस नंबर 25 है। शादी में टोटल कितना खर्चा हुआ? इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे How much money was spent at the wedding. इसके अलावा गाइज इस वाक्य को आप How much was spent at the wedding इस तरह से भी बोल सकते हैं। तो गाइज ये था इस वीडियो का लास्ट सेंटेंस। गाइज अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर दीजिए। और गाइज यदि आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। रोजाना ऐसी वीडियो को देखने के लिए गाइज आपके एक कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है। चलिए गाइज फिर मिलेंगे हम किसी और वीडियो को लेकर। मुझे इजाजत दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।